Hello everyone, today we will start a poem and your poem name is Chivi So, what is the meaning of Chivi? First, let's start with a short note Ask yourself as well as your partner Do you like to be always told what to do or not to do? तो आप कुछ से भी पूछिए और अपने क्लासमेट से पूछिए क्या आपको अच्छा लगता है कि कोई आपको बोलो कि what to do and what not to do आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए Do grown-ups do this in your experience? क्या आपको लगता है कि जो grown-ups है बड़े लोग हैं ठीक है वो हमेशा ऐसा करते हैं When Michael was 5 years old His mother took him to a nearby school for admission The teacher asked What does your mother call you at home? Child, Michael don't come King, the confident reply तो यहाँ पे जो Michael बोला गया है Short story में वो Michael है poet, that is Michael Rosen यहीं Michael यहाँ पे बोला गया है कि जब वो 5 years के थे तो उनकी mother जब उनको school में लेके गई admission के लिए तो उनकी teacher ने बोला कि तुहारा नाम क्या है तो वहाँ पे उन्होंने क्या बोला Michael don't, मेरा नाम क्या है Michael don't Came to a confident reply वो काफी confidence से उन्होंने अपना नाम क्या बोला चीज कहना ताकि वो मजबूरी में करेगा तो सही लेकिन कहीं ना कहीं वो annoying हो जाएगा ठीक है according to the dictionary according to the dictionary में बताया गया कि चीवी ऐसा word है जिसका मतलब होता है कि किसी को continue बोलते रहना जब तक कि उसको गुसा ना आ जाए ठीक है बोलो don't talk with your mouth full जब आपका मुँ भरा हो तब बोलना नहीं चाहिए don't stare घूर के मत देखो don't point जब आप finger किसी की ओपर point करते हो तो ऐसा मत करो don't pick your nose हमेशा अपने नाख को नाख पे हाथ मत लगाओ sit up sit बैट जाओ say please हमेशा please करके बोलो less noise ज़ादा शोर मत करो shut the door behind you जब भी आप कहीं से आते हैं या जाते हैं तो दर्वाजा बंद करके जाओ don't drag your feet अपने पैरों को घसीट के मत चलो haven't you got a hanky तुम्हारे पास hanky नहीं है क्या take your hands out of your pockets जब तुम किसी से बात करते हो या कहीं पे घड़े होते हो तो अपने hands को pocket में मत डालो pull your socks up अपने जो socks हैं उसे उपर करो stand up straight हमेशा straight बैठो say thank you हमेशा thank you बोलो don't interrupt जब कोई बात कर रहे हो तो बीच में मत interrupt करो no one thanks you are funny कोई तुम्हें funny नहीं समझता है ठीक है take your elbows off the table कभी भी table के उपर अपने elbows दोनों हाथ के elbows रखके बात मत करो can't you make your own thing own mind up about anything क्या तुम कभी खुद से सोचोगे तो ये सारी जितने भी points हैं ये एक grown-ups बोलते हैं तो इसमें poet जो है Michael Rosen ये बता रहे कि किस तरीके से जो adults है जो family में बड़े हैं वो छोटे बच्चों को pick up करते हैं कि आप ऐसा करिए आप ऐसा मत करिए तो कहीं न कहीं से जो छोटा बच्चा है उसकी habit हो जाती है कि वो खुद सोच नहीं पाता क्योंकि उसे हर बार guidance मिलती है हर बार कोई न कोई से बताता है कि क्या करना है तो आगे चलके भी क्या होता है जादा से जादा decisions कौन लेते हैं parents लेते हैं तो बच्चा जब पैरों पे खड़ा होता है या खुद आगे की decisions लेता है उसको बहुत difficulty का सामना करना पड़ता है क्योंकि हमें बताया गया है कि life में जब तक हम गलतियां नहीं करेंगे तब तक हमें समझ में नहीं आएगा तो जो grown-ups हैं उन्हें भी समझना चाहिए कि थोड़ी कुछ situations में बच्चों को कुछ चीज़ें खुद ही करनी देनी चाहिए क्योंकि जब तक वो गलतियां नहीं करेंगे उन्हें समझ में नहीं आएगा तीक है लेकिन कुछ situations ऐसी रहती है जहां पर parents को बच्चों को guide करना पड़ता है लेकिन बहुत ज़्यादा guide करने से भी बच्चा क्या है बहुत ज़्यादा frustrate हो जाता है और अपनी life को खुद handle नहीं कर पाता ठीक है If you have any doubt regarding this poem that is Shreevy you can freely ask me Thank you everyone